मित्रों नव चेदना यूटूब चैनल में आपका हर्दिक हर्दिक अभिनंदन है मैं अम्रेश कुमार शवास्तो आज मत्प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री श्री केलाशनात कार्जू के बारे में बात करेंगे श्री केलाशनात कार्जू मत्प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री थे और पहले ऐसे मुख्यमंत्री थे जिनने अपना पाई साल का कारकाल पूरा किया कार्जु जी का जनम जारवा में हुआ था रतलाम जिले के जारवा उसक जोरा एक रियासत हुआ करती थी रियासत में हुआ था इनका जनम 17 जून 1887 में हुआ था इनके पिता जारवा उसक जोरा रियासत थी उसके दिवान हुआ करती थे यह जात से समास से ब्राह और कश्वीरी पंडित थे ये पर ये कश्वीरी छोड़के जावरा में आके बस गए थे इनके पिता का नाम तुर्भवनात कार्जू था और इनकी पत्नी का नाम इंद्रकुमार किशोरी था इनके तीन पुत्र और दो पुत्रियां थी और ये उस वक्त का बहुत ज्यादा स इनके पुत्र माना है इनके पोते के लाजनात काड़ू जी के पोते मार्केंड काड़ू सुप्रीम कोड तक पहुचे और ये स्वें कोड से रेटायर हुए अपन कह सकते हैं कि उस वक्त का भी बहुत प्रतिस्ठित शिक्षित और व्यवसाईक परिवार था इनकी उपर कहानी है यह राजनीती में नहीं आना चाहते थे क्योंकि इनके पिदा जी मोतिलाल नहरूज के साथ वकालत करते थे और यह नहरूजी से दो साल बड़े थे नहरूजी इने भई अगाह करते थे इसलिए नहरूजी से इनका लगाओ बहुत ज़ादा था और नह नहरूजी चाहते थे कि यह राजनीती में आएं इनकी वगाला त्यूसक की प्रेटिस बीस पच्चिस हजार रुपया मेहना थी इसलिए राजनीती में आना नहीं चाहते थे नहरूजी ने राजन प्रशाद जी को इस काम पे लगाया और कहा कि आप इन्हें किसी इप तरी लेके आए उस वद इनकी पाज़बुक में 13 लाख वैजमाते आप कलपना कर सकते हैं कि उस वद के 13 लाख क्या की बगती और उन्होंने का यह पाज़बुक में आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि मैं राजनीती में आऊं तो लोग यह नहीं कहें कि इनोंने पैसा बना लि आजादी के बाद इन्हें उडिसा का गवर्नर बनाया गया और इन्होंने गवर्नर का कारकाल जो था इनका 15 अगस्त जिस दिन देश सुतंत्र हुआ था 15 अगस्त 1947 से 20 जून 1948 तक यह गवर्नर रहे इसके बाद यह बंगाल के गवर्नर रहे दो साल उन्हें बंगाल का भी गवर्नरी काम किया उसके बाद 1952 की चुनाओं में यह मंसोर से सांसर चुने गए और सांसर चुनने के बाद नहरूजी के मंद्री मंदल में इन्होंने ग्रह विभाग समाला इन्होंने रक्षा मंद्राले समाला और इन्होंने बड़ी सुच में मत्प्रदेश का निर्मान हो चुगा था और पहला आम चुना हुआ तो यह उसक्त मुख्यमंत्री बन गए थे मत्प्रदेश के और इनके नेत्रत में चुनाओ लड़ा गया और और 1957 के चुनाओ में उसक्त 288 सीटी हुआ करती थी कॉंग्रेस को प्रचन पहुमत मिला और कॉंग्रेस को 232 सीटों पर विजय प्राप्त हुई और यह 1957 में पहले बार मुख्यमंत्री का पदेनों ने ग्रहन किया मुख्यमंत्री काल इनका बहुत सोचारी रूप से रहा इन्होंने पास साल बहुत अच्छा काम किया वगर इनके पीचे कई किस से जुड़े नहीं परंपरा भी डाली जब उसक्त जावरा अरतलाम के आजियो बाजू के इलाके में बहुत ज्यादा सूखा पड़ा करता थ चंबल नदी वहां से बहती थी इन्होंने चंबल पर बांध बनाने के लिए योजन आयोक से मंजूरी दे दी मारे योजन आयोक पैसा देने को तयार नहीं था इन्होंने जो बांध था उसका 25 परसेंट जन्भागीदारी से इखटा किया चंदा और उस वक्त देश का पहल की ओपर बांध बन्ध किया इंक और भी घिस्ते है एक बार यह चतर पूर गए और चतर पूर में एक प्रतिनीधी मंदलीच से मिलने आया उसक्ते मंत्री थे दर्षयत जैन इनके इसात लोगों कुछ मिलने आये और दर्षयत जैन ने एक लोगों का परजय कराया कि यह फल प्रचाने काड़ुजी भुलकड थे काड़ुजी ने उनसे पूछ लेकि आप कौन है तो ने कर दिया मैं दसरजयन अच्छा उन्हें लेगे मेरे मंतिरी मंदल में तो एक दसरजयन है तो उन्होंने बड़े हच्छ से हुए कहा कि साव मही हूं इस तरीके के उनके कई किस्से गांधी सागर बंज जब इनके नाम पर बनाया गया तो इनके सेनभागीधारी से बनाया गया तब से इनको चंभल सहाम भी कहा जाने लगा यह चंभल साप के नाम से फ्रसिद्ध हो गयते हैशों का उनने सो बासट में जब फिर से आम चुनाओ एंका जब पार पूरा पूरा हो चुका था यह रीवा में एक बार चुनाओ की मीटिंग में बैठे थे चुनाओ की कारवाही चल रही थी नेरुजी भाषन दे रहे थे तो इनको इनके सबाड़नेट ने इनके दिनस्त अधिकारी ने एक तार दाकित दिया और तार में लिखा लिखा था कॉंग्रेस को तो बहुत मिद्वाप्त हो गया था मगर्ड यह चुनाव भार गया थे नहरूजी को बड़ा अपसोस हुआ कि यह चुनाव भार गया वह उसके बाद धिरे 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 कर गये अपने शहर इलाबाद पहुच गया यह वह यह इस्थाई रूप से नवास करने लगे और इलाबाद के लिए काम करने लगे प्रेक्टिस करने लगे किद्व 17 फरवरी 1968 में इन्हों नहीं सास ली और कॉंग्रेस ने एक उधायमान एक कॉंग्रेस ने प्रतिस्थित एक सितारा हमेशा हमेशा के लिए खूदिया धन्यवाद विच्टर है यह यूट्यव आपको पसंद आया हो तो क्रपिया लाइक करें सब्सक्राइब करें ताकि मेरा उस्सा बढ़ सके धन्नवाद